सब्सक्राइब तो बीएच्चू कैंपस और प्रेस बेल आइकॉन तो गेट लेटिस्ट वीडियो नोटिफिकेशन फर्स्ट हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है बीएच्चू कैंपस में चलिए व्याकरन शुरू करते हैं दो पदों के मेल से जो विकार उत्पन होता है उसे समास कहते हैं तो पहले ये जान लेते हैं कि पद क्या है समास में दो पद यानि शब्द होते हैं पहले पद को पूर्वपद और दूसरे पद को उत्तरपद कहते हैं जैसे गंगा जल में गंगा पूर्वपद है और जल उत्तरपद अगर आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई कि पुर्वपद और उत्तरपद किसे कहते हैं तो आप कोई भी समास उसका विग्रा करके पता कर सकते हैं कि इसमें कौन सा समास है चलिए इसके प्रकार देख लेते हैं समास के भेद समास के च्छ भेद हैं 2016 में ये प्रशन पूछा गया है कि समास के कितने भेद हैं अब यही भाव समास तत पुरुष समास द्विगु समास द्वंद समास बहुब्रीही समास कर्मधारय समास आपको एक सौट ट्रिक बता देती हूँ अगर ये चीज़ आपको ध्यान में रहेगी तो आप कोई भी समास तुरंत पहचान लेंगे कि इस शब्द में कौन सा समास है ये चीज़ हमेशा ध्यान रखे अब यही भाव समास में पूर्वपद प्रधान होता है जैसे मैंने अभी आपको बताया गंगा धन जल तो गंगा पूर्वपद है और जल उत्तरपद है तो अब्याई भाव समास में पूर्वपद प्रधान होता है तद पूरुष समास में उत्तरपद प्रधान होता है कर्मधारे में दोनों प्रधान होते हैं क्योंकि विशेशन और विशेश्य होते हैं विगु समास में पहला पद संख्या वाचक होता है और द्वन्द समास में दोनों पद प्रधान होते हैं साथी विग्रह करने पर दोनों के शब्दों के बीज हेफन लगता है या आप उसे योजक चिन्न कह सकते हैं योजक्चिन इसको कहते हैं जैसे माता, पिता, भाई, बहन और छठा है बहुब्रीही बहुब्रीही में किसी तीसरे शब्द की प्रधानता होती है मतलब इसके पुर्व और उत्तरपत दोनों आप्रधान होते हैं वो किसी तीसरे की प्रधानता बताते हैं अब हम समास को थोड़ा विस्तार से जान लेते हैं दुंद्समास जिस समास में पूर्वपद और उत्तरपद दोनों ही प्रदानों अर्थात अर्थ की दृष्टी से दोनों का स्वतंत्र अस्तित्व हो और उनके मध्य संयोजक शब्द का लोप हो तो द्वन्द समास कहलाता है और जब आप उसका विग्रह करते हैं, तो वो संयोजक शब्द जो है, वो और शब्द में बदल जाता है, इसका उधारन देखते हैं, माता पिता, माता और पिता, माता और पिता के बीच में जो संयोजक या योजक चिन हैं, वो और शब्द में बदल गया है, तो यहाँ पर दोनों पद प्रधान है आप ये कह नहीं सकते कि आपके जीवन के लिए माता ज्यादा महत्वपुर्ण है या पिता इसी तरह से रामकृष्ण दोनों के गुणों में और दोनों ही प्रभू हैं दोनों के गुणों में भी कोई अंतर नहीं इसलिए दोनों में कौन प्रधान ह अब कह नहीं सकते इसका विग्रह होगा राम और कृष्ण, भाई बहन, भाई और बहन, पाप पुन्य, पाप और पुन्य, सुख दुख, तो सुख और दुख नेक्ष्ट देखते हैं, दुख समास, जिस समास में पूर्व पद संख्या वाचक हो, दुख समास कहलाता है, तो जिसके भी शुरुवात में संख्या वाची, किसी संख्या का ज्यान हो, शब्द से, उसमें दुख समास होता है, क्योंकि आप लोग नाम से ही देखिए, इसी से आप समझे कि संख्या वाची जिसमें हो, पूर्व पद में वो द्विगु होता है, चलिए इसका उधारण देख लेते हैं, देखिए, नव रतन, नव प्लस रतन, तो नव में नव, और इसका जो भीग्रह करेंगे, तो नव रतनों का समूह, इसमें द्विगु है सप्त दीप, सप्त में साथ, इसका विग्रह होगा साथ दीपों का समूह, त्रिभुवन, तीन भुवनों का समूह, सत मंजिल, साथ मंजिलों का समूह, तो इसमें द्विगु समास है, दोस्तों, जितना सरल हो सके, मैं उतना सरल आपको बता रही हूँ, तीसरा है तत्पु पूरुषमास जिस समास में पूर्वपद गौन तथा उत्तरपद प्रधान हो पूरुपद गौन का मतलब होता है कि इसमें उत्तरपद की प्रधानता ज्यादा होती है पूरुषमास कहलाता है दोनों पदों के बीच परसर्ग का लोब होता है परसर्ग कारक्चिन्न होते हैं इनका विग्रह करेंगे तो कारक्चिन्नों का प्रयोग हो आप एक साधरार सी भाषा में कह सकते हैं कि जिनमें कारद चिन्न का प्रयोग हो उसमें ततपुरु शमास होता है बस आपको विग्रह करना आना चाहिए चलिए इसके उधारण देख लेते हैं इसे पहले ततपुरुष समास के जो भेद होते हैं छह भेद उन च्छहों के हम आपको उधारण सहीत बताने वाले हैं पहला है कर्म तत्पुरुष को का लोप जैसे मत दाता इसका विग्रह होगा मत को देने वाला तो इसमें को जो है वो कर्म कारक का चिन है फिर गिरह कट गिरह को काटने वाला तो जो को है ये भी कर्म कारक का चिन है इसलिए इसमें कर्म तत्पुरुष है दूसरा है करण तत्पुरुष जहां करण कारक चिन्न का लोप हो जैसे जन्मजात, जन्म से उत्पन, यहां से करण कारक का चिन्न है, मुह मांगा, मुह से मांगा, गुड हीन, गुडों से हीन नेक्स्ट देखते हैं, संप्रदान तत्पुरुष जहां संप्रदान कारक चिन्न का लोप हो जाता है, जैसे हाथ कड़ी, हाथ के लिए कड़ी, तो यहां पर के लिए संप्रदान कारक का चिन्न है, सत्यागरह, सत्य के लिए आगरह, युद्ध भूमी, युद्ध के लिए भूमीन नेक्स्ट है अपादान तत्पुरुष जहां अपादान कारक चिन्न का लोप हो जैसे धन हीन तो धन से हीन यहाँ पर अलग होने का बोध होता है अपादान तत्पुरुष में भय भीत भय से भीत अभी करण में जो था उसमें भी से था और अपादान तत्पुरुष में भी से है जन्मान्ध जन्म से अंधा नेक्स्ट है संबंध तत्पुरुष जहां संबंध कारक का चिन्न का लोप हो जैसे प्रेम सागर प्रेम का सागर यहां कार जो है वो संबंध कारक को बताता है संबंध कारक का चिन्न है दिन चर्या दिन की चर्या भारत रतन भारत का रतन लास्ट है अधीकरण तत्पुरुष जहां अधीकरण कारक चिन का लोप हो जैसे निती निपुड निती में निपुड तो जो में है वो अधीकरण कारक का चिन है आत्म विश्वास आत्म आत्मा पर विश्वास गुड सवार खोड़े पर सवार इससे पहले आपको जो अगर तत्पुर्ष शमास को समझना है तो कारक के जो चिन है आप बस उसको ध्यान में रखें और आपको वीग्रह सही से आना चाहिए पता चल जाएगा कि तत्पुर्ष शमास कहा है नेक्स्ट समास देखते हैं कर्मधारे समास जिस समास में पुर्वपद विशेशण और उत्तरपद विशेश से हो कर्मधारे समास कहलाता है मैंने और भी जो question paper आपको solve करवाए उसमें कर्मधारे समास पूछा गया था इसमें भी उत्तरपद प्रधान होता है जैसे तत्पुर्ष शमास में इसके कुछ उधारण देख लेते हैं काली मिर्च तो मिर्च आप अगर विग्रह नहीं जानते हैं तो आप ऐसे भी इसको पहचान सकते हैं कि मिर्च संग्या है विशेश्य को संग्या कहा जाता है और मिर्च की क्या विशेश्ता है मतलब मिर्च का विशेशन है कि वो काली है तो इसमें कर्मधारे समास है इसका विग्रह होगा काली है जो मिर्च फिर नील कमल कमल जो है वो विशेश्य है संग्या है और इसकी क्या विशेश्ता है कि व मतलब होता है कपड़ा और यह जो कपड़ा है अंबर है इसकी विशेस्ता है कि यह पीत है मतलब पीला है तो आप समझ गए होंगे कि कर्मधारे समास कहां होता है चंद्रमुखी मुख विशेशे हैं और चंद्र विशेशन चंद्र के समान मुख वाली फिर सद गुड तो सद है जो गुड गुड की क्या विशेशता है कि वो दुर्गुड नहीं है वो सद गुड है चलिए next देखते हैं next है अव्याई भाव समास जिस समास में पूर्वपद अव्य हो अव्याई भाव समास कहलाता है इस वाक्य में क्रिया विशेशण का कार्य करता है आप एक बार मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि पूर्वपद अव्य शब्द वे होते हैं जिन पे किसी भी लिंग या वचन का कोई प्रभाव नहीं होता जैसे आपको उधारण में बताते हैं यथा स्थान इसमें स्थान जो है वो विशेश्य है और यथा अव्याई स्थान के अनुसार आजीवन इसमें जीवन विशेश्य है या संग्या है और आ जो है वो अव्या है प्रती दिन ये 2018 में पूछा गया है प्रती दिन में दिन विशेश से है संग्या और प्रती जो है अव्या है इसका विग्र होगा प्रती एक दिन यथा समय समय के अनुसार आप ऐसे भी पहचान सकते हैं जहां पर यथा आ प्रती इन सब वर्णों का प्रयोग हो, इन सब शब्दों का प्रयोग हो, वहाँ पर अव्याई भाव समास होगा लास्ट है, बहु ब्री ही समास, जिस समास में दोनों पदों के माध्यम से एक विशेश अर्थात, तीसरे अर्थ का बोध होता है बहु ब्रीही समास कहलाता है जैसे महात्मा महान आत्मा है अर्थात जिसकी उची आत्मा वाला महान आत्मा वाला नील कंट तो नीला कंट है जिनका अर्थात शिवजी कभी कभी कर्मधार है और बहु ब्रीही समास में कन्फ्यूजन होता है क्योंकि नील कंठ में एक तरह से कर्मधार समास भी होगा क्योंकि कंठ जो है वो विशेष है और कंठ नीला है ये उसका विशेशन है पर ये किसी तीसरी की विशेष्ठा बताताँ है ऐसा क्या सकते हैं अगर आप किसी को परियाईवाची शब्द है किसी का या फिर उसकी विशेस्ता की अनुसार उसको कोई विशेशर प्राप्त हो तो उसमें बहुबरी ही समास होता है जैसे लंबो उदर, लंबा उदर है जिनका अर्थात गडेश जी गिरिधर, गिरी को धारड करने वाले अर्थात स्री कृष्ण इसमें दो पद हैं, इसमें हैं गिरी और धर ये दोनों पदों की विशेस्ता नहीं बता रहा है ये किसी तीसरे की ओर संकेत कर रहा है इसलिए इसमें बहुबरी ही समास है और लास्ट है इसका उदारण मक्खी चूस तो मक्खी, चूस ये दोनों ही शब्द किसी तीसरे की विशिस्ता बता रहे हैं कि वह जो व्यक्ति है वह बहुत कंजूस है तो बहुत कंजूस व्यक्ति दूस्तों ये था समास उमीद है आप लोगों को समझ में आया होगा अगर कोई कंफ्यूजन है तो आप प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं और ऐसी वीडियो और पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगला टॉपिक है उपसर्ग इससे हर साल एक कोश्चन आता है उपसर्ग का अर्थ है उपका अर्थ है समीप और सर्ग का अर्थ है स्रिष्टी करना किसी शब्द के समीप आकर नया सब्द बनाना जो सब्दांच शब्दों के आदी में जूड़कर उनके अर्थ में कुछ विसेस्ता लाते हैं वे उपसर्ग कहलाते हैं आदी मतलब शुरुवात में जूड करके जैसे हार में आ जोड देने पर हो जाएगा आहार जिसका अर्थ होता है भोजन और उसमें अगर आप सम जोड देंगे तो समहार हो जाएगा मतलब विनाश तंस्कृत के उपसर्ग की संख्या 22 है और हिंदी के उपसर्ग की संख्या 13 उर्दू और फार्सी के उपसर्ग की संख्या 19 है हम लोग हिंदी के उपसर्ग को कवर करेंगे इसमें हम आपको उपसर्ग उसका अर्थ और उपसर्ग से बनने वाले कुछ उधारन बताएंगे चलिए शुरू करते हैं औ उपसर्ग इसका अर्थ होता है अभाव या निशेद और इसके उधारन है अचूता, अथा और अटल इत्यादि दूसरा है अनुपसर्ग इसका अर्थ होता है निशेद के अर्थ में और इसका उधारण है अनजान, अनमोल, अलग, अनकहा, अन्देखा, इत्यादी तीसरा उपसर्ग है का, का का अर्थोत है बुरा या हीन इसका उधारण है कपूत, कचोट, इत्यादी कू उपसर्ग का अर्थ होता है बुरा इसका उधारण है कुचाल, कुचैला, कुचक्र, इत्यादी पाचवा दू उपसर्ग है इसका भी अर्थ होता है बुरा, हीन या फिर विशेश इसका उधारण है दुबला, दुर्जन, दुर्बल, दुकाल, इत्यादी नेक्स्ट है बिन इसका अर्थ होता है बिना या निशेद इसका उधारण है बिन ब्याहा बिन बादल बिन पाए बिन जाने इत्यादी सात्वा उपसर्ग है नि इसका अर्थ है अभाव या विशेश इसका उधारण है निगोडा निदर निकम्मा इत्यादी नेक्स्ट है आओ या फिर आव उपसर्ग इसका अर्थ होता है हीन निशेद के अर्थ में इसका उधारण है आवगुन, आवघर, आवसर, आवसान, इत्यादी नेक्स्ट है भर उपसर्ग इसका अर्थ होता है पूरा इसके उधारण है भरपेट, भरपूर, भरसक, भरमार Next है सू सू का अर्थ होता है अच्छा इसके उधारण है सुडॉल, सुजान, सुघर, सुफल, इत्यादी Next है अध इसका अर्थ होता है आधे अर्थ में इसके उधारण है अधजला, अधखिला, अधपका, अधकच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् का अर्थ होता है दूसरा या बाद का इसका हुदारण है पर लोग परुपकार परसर्ग परहित इत्यादि आईए अब देखते हैं तत्सम और तद्भाव शब्द इससे दो प्रश्णा आते हैं इंट्रेंस में संस्कृत के कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हिंदी में भी बिना परिवर्तन के प्रयुक्त होते हैं उन शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं और दूसरा है तद्भाव शब्द ये वे शब्द हैं जिनमें थोड़ा सा परिवर्तन करके हिंदी में प्रयुक्त किया जाता है इसके उधारण देखते हैं। आशीश का आशीश, ओस्ट का ओट या फिर होट, इक्षु का एक, उलूक का उलू, उस्ट्र का उँट, एका दश का ग्यारह, कच्छप का कच्छुआ, कटु का कडवा, कंदुक का गेंद, कपाट का किवाड, कपर्दिका का कौड़ी, कर्ण का कान, ये 2018 में पूछा गया था, कि आप तद्भाव शब्द चुनिए, 2018 में ये प्रश्ण पूछा गया था, कि तद्सम कौन सा नहीं है, उसमें कान ओप्शन में था, करपूर का कपूर, कार्य का काज, कास्ट का काट, कुपुत्र का कपूत, कुब्ज का कुबडा, कुम्बकार का कुमार, कुमार का कुवर, कुष्ट का कोड, कूप का कुवा, कोकिल का कोयल, कोटी का करूण, घरजन का गरच, गरदब का गधा, गुरंथी का गांठ, ग्राम का गाउं, गोधुम का गेहुं, गौर का गुरा ग्रिद का गीध, ग्रिह का घर, घटिका का घड़ी, ग्रित का घी, चंचु का चूँच, चतुर्थ का चोथा चंद्र का चांद, चर्मकार का चमार, चित्रकार का चितेरा, चैत्र का चैत, चोर का चोर, छिद्र का छेद, जेष्ट का जेट, जिहुआ का जीव, तामर का तामबा दोस्तों इसके उधारण बहुत ज़्यादा है सबको बता पाना संभव नहीं है आप लोग एक बार इन पूरे उधारण को एक बार देख लें इसके अतरीक्त अनेक शब्द का एक शब्द से एक प्रशना आता है पर्यायवाची से भी एक प्रशना आता है यह सब बहुत ही साधारल टॉपिक है यह आप लोग देख लें और इंट्रेंस में बहुत ज़्यादा कठिन नहीं पूछता बहुत ही सिंपल कोश्चन आते हैं इससे मुहावरे से भी बहुत ही सिंपल कोश्चन आते हैं आप वो सब भी देख लें आपको इस PDF का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एक बार जरूर चेक कर लें और ऐसे और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद